Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे liberalism के बारे में। liberalism के बारे में क्या पढ़ने वाले, क्यों पढ़ने वाले हैं, रैंडम टॉपिक कहां से आ गया सर बीच में, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी, आपको बस टॉपिक को कनेक्ट करना है, ठीक है। तो समझते जाओ, कनेक्ट करते जाओ चीजों को। liberalism, आईएज्म लगा है तो ये मैंने आपको बचपन में जो चीज सिखाई थी अभी उसे रिकॉल करो। क्या मतलब नाइन टेंथ क्लास में आप पढ़ के आए हो क्या कि ये जो आईएज्म आता है ना, ism stands for an ideology, ठीक। आपने कंजर्वेटिज्म पढ़ा है, liberalism पढ़ा है, आपने नेशनलिज्म पढ़ा है, आपने सोशलिज्म पढ़ा है, सारे शब्द सुने। आईएज्म लगा है मतलब अब जैसे सोशलिज्म है तो वो एक अपने पूरे अपने आप में क्या एक विचारधारा को एक्सप्रेस करता है। कंजर्वेटिज्म जैसे आपने पढ़ा है क्लास टेंथ चैप्टर वन जो था आपका rise of nationalism in Europe, तो उसमें आपने कंजर्वेटिज्म में क्या पढ़ा था कि हाँ जो राजा थे या फिर जो रूलिंग क्लास थी तो उनकी आइडियोलॉजी थी कि पावर उनके पास ही रहना चाहिए, लोगों को freedom of speech and expression नहीं होना चाहिए, लोग हमारे अंडर में रहे, ठीक है, मोनार्की की रिस्पेक्ट की जाए, तो ये कंजर्वेटिज्म हो गई, ठीक है, वो एक आइडियोलॉजी है। तो वैसे ही liberalism भी एक आइडियोलॉजी है। वैसे liberalism को आप क्लास टेंथ में भी पढ़ चुके हो, लेकिन अब सर इतना कहां ध्यान रहता है, ठीक है। तो एक बार फिर से अब आप इसको Political Theory में अच्छे से समझना और मेरी बात सुनो। क्या होता है कि जितनी भी आइडियोलॉजीज आप पढ़ते हो ना, तो आइडियोलॉजीज पे आपको एक कमांड होना चाहिए। मतलब जैसे liberalism सुनते से कि कुछ थॉट्स आपके मन में आ जाना चाहिए कि liberalism इंडिविजुअल्स की बात करते हैं, liberalism Freedom की बात करते हैं, लिबरल जो ये liberalism आइडियोलॉजी है तो liberalism आइडियोलॉजी क्या फ्री मार्केट की बात करती है, फिर लेटर ऑन ये वेलफेयर स्टेट, स्टेट की भी बात करने लगती है। अभी जितनी चीजें बताई है समझ में नहीं आई होगी तो कंफ्यूज मत होना, अभी सिस्टमेटिकली पूरा समझा दूंगा, ठीक है। तो हर आइडियोलॉजी का जब आप नाम सुनते हो ना, तो आइडियोलॉजीज का नाम सुनते थे, जैसे liberalism सुना है, कंजर्वेटिज्म, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि अच्छा ये आइडियोलॉजी किस चीज के बारे में बात करती है। और वही चीज मैं आपको यहां पे समझाने वाला हूं कि liberalism आखिर है क्या, कहां से आइडियोलॉजी ओरिजिनेट हुई है, थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी दूंगा, ठीक है, कि आइडियोलॉजी क्यों आई है और ये कैसे हमारे चैप्टर से रिलेटेड है, ठीक है। अब हमारा चैप्टर क्या कहता है, Freedom जो है, तो फिर अभी तक आपने क्या देखा चैप्टर में कि आप Freedom को जान चुके हो, Freedom क्या चीज है, freedom comes with some constraints, तो Freedom में कॉन्स्ट्रेंट्स कहां से आते हैं, ठीक है, कॉन्स्ट्रेंट्स क्यों जरूरी है, वो सारी चीजें आप देख चुके हो, जान चुके हो, समझ चुके हो। अब आगे यहां से बढ़ते हैं हम। तो देखो सबसे पहले liberalism is an ideology, ism लगा, is an ideology which is identified with tolerance as a value, ठीक है। liberalism एक ऐसी आइडियोलॉजी जो टॉलरेंस को एज अ वैल्यू होल्ड करके चलती है। जैसे आप अगर बात करते हो क्या कि हम पॉलिटिकल वैल्यूज की बात करें कि Freedom, जस्टिस, राइट्स, ये सारी चीजों की जब आप बात करते हो तो वो भी क्या एक वैल्यू हो गई है। अब वैसे ये liberalism जो पूरी की पूरी एक आइडियोलॉजी है तो इसमें टॉलरेंस को बहुत महत्व दिया गया है, ठीक है। मैंने आपको बताया ना कि आप आइडियोलॉजीज का नाम सुनते से आपको एक पिक्चर दिमाग में जाना चाहिए कि ये आइडियोलॉजी के लोग जो होंगे वो कैसे होंगे। तो हम जिसे लिबरल कहेंगे तो बहुत ज्यादा टॉलरेंट होगा, लिबरल कहेंगे वो बहुत ज्यादा टॉलरेंट कैसे होगा, तो एक एग्जाम्पल बताता हूं कि अब आपने देखा होगा कि कुछ पेरेंट्स को हम क्या कहते हैं, जैसे एक, एक सर्कल, एक फ्रेंड, मतलब एक ग्रुप है, ठीक है, फ्रेंड्स का, तो उन लोगों में क्या कैसी बात की जाती है कि यार तेरे पेरेंट्स तो बहुत लिबरल है, मेरे पेरेंट इतने लिबरल नहीं है, तो वो हमें साथ में जाने नहीं देंगे, ठीक है, नाइट आउट पे जाने नहीं देंगे, ठीक। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे लिबरल वर्ड आ गया, इसका मतलब क्या हो गया कि जो हम जिस बच्चे से कह रहे हैं कि तेरे पेरेंट्स बहुत ज्यादा लिबरल है, मतलब क्या हुआ कि उसके पेरेंट टॉलरेंस को एज ए वैल्यू बहुत ज्यादा uh, क्या कहते हैं इंपॉर्टेंस देते हैं। टॉलरेंस कैसे, तो जैसे अब क्या होता है कि दो बच्चे हैं, ठीक, एक लड़का एक लड़की है। अब एक लड़का और लड़की जो है तो दोनों, चाहे लड़का कह लो चाहे लड़की कह लो, वो चाहते हैं कि वो लव मैरिज करें, ठीक है। उन्होंने अपने पेरेंट्स के सामने बात रखी तो उनके पेरेंट्स ने क्या बोल दिया, ठीक है तुम्हारी इच्छा है शादी करने की, शादी करवा देंगे। तो क्या कह रहे हैं कि उनके पेरेंट्स लिबरल हैं, जो क्या कर रहे हैं, टॉलरेट कर रहे हैं। किस चीज को टॉलरेट करा उन्होंने, उनके बच्चों के ओपिनियंस को, ठीक है। उनका ओपिनियन था कि हमें शादी करना है, अभी नहीं, टेंथ क्लास में नहीं, मतलब सब पढ़ाई वढ़ाई सब हो गई उनकी उसके बाद में, ठीक है। तो क्या हो गया, उनके पेरेंट्स ने उस चीज को क्या करा है, टॉलरेट कर लिया। उन्होंने बोला ठीक है तुमने सब अपना अपना काम अच्छा कर लिया, पढ़ाई लिखाई सब कर लिया, तो अब तुम्हारी शादी करने की उम्र है, तुम शादी करना चाह रहे हो खुद की पसंद से कर लो। वहीं पे क्या होता है कि एक लड़का एक लड़की है, वो बोलते हैं कि पिताजी माताजी हमें शादी करना है, तो उनके पिताजी माताजी क्या बोलते हैं, ऐसी कैसी बात करते हो, ऐसे कैसे शादी कर लोगे। तो हम क्या बोलेंगे कि यार वो लिबरल नहीं है, उन्हें हम किससे जोड़ देते हैं, कंजर्वेटिव से, कंजर्वेटिव से। तो अब आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि कंजर्वेटिज्म जो आइडियोलॉजी वो टॉलरेंस को लेकर नहीं चलती है, liberalism जो एक आइडियोलॉजी वो टॉलरेंस को लेकर चलती है। आया समझ में? तो इस तरह से आपको चीजें कनेक्ट करना होगी कि liberalism एक आइडियोलॉजी है which identify, which which is identified with tolerance as a value, ठीक। अब ये टॉलरेंस कहां देखने को मिलती है, तो जैसे freedom of speech and expression, ठीक, समझना कि जो लिबरल होंगे ना, तो liberals have often defended the defended the right of person to hold and express his her opinions and beliefs even when they disagree with them, even when they disagree with them. समझो इस चीज की गहराई को समझना, इस चीज की गहराई को समझ गए तो आप पूरी आइडियोलॉजी को अच्छे से समझ जाओगे। क्या होता है कि जो लिबरल होते हैं, तो लिबरल क्या करते हैं, किसी भी इंडिविजुअल को टॉलरेट करने को तैयार होते हैं, चाहे वो इंडिविजुअल उन्हें पर्सनली पसंद हो या ना हो, ठीक। आगे आप पढ़ोगे, जब मैं आपको positive liberty, freedom of speech and expression पढ़ाऊंगा, तो तब एक या स्टेटमेंट फिर से आएगा जो थिंकर्स हैं। अब क्या है कि आप पूरी की पूरी बुक में थिंकर्स के बारे में ही पढ़ रहे हो, तो जैसे जो थिंकर्स हैं तो वॉल्टायर के बारे में जब आप पढ़ोगे ना, तो वो बहुत सिस्टमेटिकली कहते हैं कि आई, ठीक है, I may disagree with your opinion, मैं आपके ओपिनियन से डिसएग्री हो सकता हूं, but I will defend your right to express your opinion, ठीक है। तो ये समझ में आया ना कि मैं अब आपके उस राइट को कि आप एक्सप्रेस करो उसे डिफेंड करूंगा टिल माय लास्ट ब्रेथ, ठीक है। तो I may disagree with your opinion but I will defend your right to express your opinion till my last breath, ठीक। तो उस तरह से एक जो लिबरल इंसान होता है या फिर liberalism आइडियोलॉजी होती है, तो वो हर इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू को, हर इंसान को टॉलरेट करने में विश्वास रखती है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं liberalism is an individual centric ideology. Liberalism जो है, तो liberalism आइडियोलॉजी जैसे सोसाइटी जो है ना, तो सोसाइटी को इंडिविजुअल एटोमिस्टिक अप्रोच से देखती है। एटोमिस्टिक अप्रोच से मतलब कैसे, ये ये जो मार्कर है तो ये एक एक एटम से मिलके बना है, इस मार्कर की अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। एक liberalism के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूं मैं आपको कि अगर मैं एक लिबरल हूं तो लिबरल कैसे देखेगा इस चीज को, ये मार्कर थोड़ी है, ये तो आ, कह सकते हैं ग्रुप ऑफ एटम है जो मिलके एक क्या बनाते हैं, मार्कर बनाते हैं। तो वैसे ही एक इंडिविजुअल एक सेंट्रिक आइडियोलॉजी होती है liberalism, जो क्या करती है, इंडिविजुअल्स पे बहुत ज्यादा फोकस करती है, इंडिविजुअल के राइट्स पे। अब आप इसे जरा चैप्टर से जोड़ के देखो, ठीक है, इस आइडियोलॉजी को हम Freedom की बात कर रहे हैं तो Freedom में भी हमने क्या देखा है कि इंडिविजुअल का सेल्फ डेवलपमेंट होना चाहिए, there should be minimum और रिड्यूस्ड सोशल कॉन्स्टेंट्स, ठीक है, ताकि इंडिविजुअल अपने आप को फुल पोटेंशियल पे ग्रो कर पाए, ठीक है। और इंडिविजुअल को सोसाइटी में रहना है तो वो खैर अलग डिबेट है, उसको हम अभी समझेंगे आगे। और तो आप अभी तक कितना समझे हो कि हाँ इंडिविजुअल्स से जुड़ा हुआ ये पॉलिटिकल आइडिया भी, Freedom हम किसके लिए बात करते हैं, freedom of individual and freedom of society. और liberalism क्या करती है, इंडिविजुअल्स की ही बात कर रही है कि इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी है। For liberals entities like family, society, community have no value in themselves, ठीक है। तो वो यही कहते हैं कि ये सोसाइटी जो है किससे मिलके बनी है, इंडिविजुअल से ही मिलके बनी है। ऐसे बहुत सारे इंडिविजुअल्स जब मिले होंगे तभी तो सोसाइटी बनी होगी, ठीक है। और इस पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए वो क्या कहते हैं कि ये जो दूसरी सारी एंटिटीज हैं जैसे फैमिली, सोसाइटी, कम्युनिटी, इनकी अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, इंडिविजुअल्स हैं तो ये सारी इंस्टीट्यूशंस, ये सारी एंटिटीज है। जैसे एग्जांपल में क्या दिया गया है, डिसीजन टू मैरी, ठीक है। अब liberalism आइडियोलॉजी के हिसाब से अगर जैसे हम देखें तो हम क्या करते हैं कि कंजर्वेटिव फैमिली में अगर शादी होने वाली है तो शादी होगी किससे होगी, किसकी होगी, कब होगी, कहां से करेंगे, ये सब फैमिली डिसाइड करती है, ठीक है। फैमिली डिसाइड करती है ना ऐसे कि फैमिली बोलेगी कि भैया लड़का अच्छा नहीं है, इसके साथ नहीं करेंगे, चाहे वो लड़की को लड़का पसंद आ गया हो, ठीक है। अब लड़के की भी बात आती है कि लड़के से बोला जाता है कि शादी करना है तो लड़का क्या बोलेगा कि यार मेरी फैमिली में तो कंजर्वेटिव फैमिली है, तो वो फैमिली वाले जो डिसाइड करेंगे वो उस हिसाब से होगी, अरेंज मैरिज होने वाली है, ठीक। तो इस सेंस में क्या होता है कि ये जो है, ये जो नोशन चला आ रहा है ये liberalism में नहीं है। liberalism में डिसीजन टू मैरी मतलब क्या है, मुझे शादी करना है तो मैं तय करूंगा कि मुझे किससे शादी करना है, ठीक है। ये liberalism आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या किया जाता है, इंडिविजुअल से जुड़े हुए जितने भी आ, क्या डायमेंशंस होते हैं उन पे इंडिविजुअल्स ही डिसीजन लेंगे, ये माना जाता है liberalism आइडियोलॉजी में। क्लियर हुआ? तो individual liberty is given value over equality. अब ये पॉइंट जो है दोनों, इन्हें अच्छे से समझना। एक लिबरल आइडियोलॉजी जो रहती है या फिर liberalism आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या बात की जाती है, liberalism आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग बात की जाती है कि individual liberty is given value over equality. आप इक्वालिटी इक्वालिटी की बात करते हो, ठीक है, इक्वालिटी इक्वालिटी की कैसी बात करते हो कि आप बोलते हो कि रिसोर्सेज जो है, ठीक है, रिसोर्सेज जो है सोसाइटी में सबके बीच में बराबर बंटना चाहिए। लेकिन अब क्या हो रहा है कि कोई एक इंडिविजुअल है जो बहुत मेहनत करता है, जिसका दिमाग तेज चलता है, जिसके अंदर आ, कह सकते हैं मोटिवेशन है टू do more, तो वो क्या कर रहा है, वो ज्यादा मेहनत करके ज्यादा पैसा कमा ले, ठीक है। तो वहां पे क्या है, वो उसकी इंडिविजुअल लिबर्टी का इस्तेमाल करते हुए, उसकी इंडिविजुअल पोटेंशियल का इस्तेमाल करते हुए वो क्या करता है, अगर आगे बढ़ना चाह रहा है तो वो आगे बढ़े, ठीक है। liberalism यही बोलती है कि हम टॉलरेट करेंगे, आप आगे बढ़ना चाह रहे हो आगे बढ़ो, ठीक है, हम इक्वालिटी में आपको बांधेंगे नहीं, नहीं, नहीं तुम आगे नहीं जा सकते हो क्योंकि सब पीछे हैं, ठीक है, सब पीछे वो उनके कारण से, अगर आपको आगे जाना तो आप आ, आपके पोटेंशियल पर आगे जाओगे। तो इस सेंस में क्या है कि इंडिविजुअल लिबर्टी को बहुत ज्यादा एम्फेसाइज किया जाता है। मैंने बताया इंडिविजुअल इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी है तो इंडिविजुअल लिबर्टी पे बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है, ठीक है, और we can say that individual liberty is given value over equality. अब यही चीज को अगर आप कहां फंसा के देखोगे, सोशलिज्म वाली आइडियोलॉजी के साथ में जोड़ के देखोगे, वहां पे अगर उसको एम्बेड करोगे तो आपको समझ में आएगा कि नहीं, सोशलिज्म में इक्वालिटी को ज्यादा वैल्यू दिया जाता है, इंडिविजुअल लिबर्टी को, मतलब आइडियोलॉजी उल्टी हो गई ना, वहां पे सोसाइटी को एज अ होल लेके चल रहे हैं, ठीक है, और बोला जाता है इंडिविजुअल उसका एक पार्ट है, और यहां पे क्या कहा जाए कि इंडिविजुअल है तो सोसाइटी है। आया ना समझ में? तो देखो कंसेप्ट्स लोग इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि सर liberalism क्या है, सोशलिज्म क्या है, कंजर्वेटिज्म क्या है, नेशनलिज्म क्या है। तो हर आइडियोलॉजी को आप इंडिविजुअल्स के पर्सपेक्टिव से, Freedom के पर्सपेक्टिव से, सोसाइटी और इंडिविजुअल के कैसे देखा जाता है, क्या पर्सपेक्टिव रहता है, उससे देखने की कोशिश करोगे तो आइडियोलॉजीज आपको क्लियर होते चले जाएगी, ठीक है। तो liberalism आइडियोलॉजी क्या बोलती है कि इंडिविजुअल लिबर्टी जो है it should be given priority, या फिर हम कह सकते हैं कि individual liberty should be given value over equality, ठीक। अब क्या होता है देखो, when when you go by this notion, ठीक है, individual liberty should be given value over equality, तब आप तब आप क्या हो जाते हो, then you become suspicious of political authority. Suspicious of political authority क्यों? देखो तो पॉलिटिकल अथॉरिटी का आप अगर जैसे देखोगे तो पॉलिटिकल अथॉरिटी क्या है, लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे, अगर लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे आपको क्या कर देगी, बोल देगी कि भैया कर्फ्यू लगा है, ठीक है, तो आप बाहर नहीं निकलोगे, ठीक, तो आपकी इंडिविजुअल लिबर्टी आपको क्या लग रहा है कि यार वो इक्वालिटी के नाम पे कर्फ्यू लगा दिया, बोल दिया कोई बाहर नहीं निकलेगा तो हम भी बाहर नहीं निकलेंगे क्या, लेकिन हमारी तो बाहर निकलने की इच्छा है, ठीक है। तो इस सेंस में क्या होता है कि यहां पे जब पॉलिटिकल अथॉरिटी आ जाती है तो पॉलिटिकल अथॉरिटी क्या करती है, at times rules and regulation के अंदर में सबको बराबर नापने की कोशिश करती है, ठीक है। अब जब सबको बराबर नापने की कोशिश करेगी तो इंडिविजुअल लिबर्टी तो कहीं ना कहीं क्या होते जाएगी, इंडिविजुअल लिबर्टी तो रिड्यूस होते चले जाएगी। तो इसके चलते क्या होता है कि जो liberalism की आइडियोलॉजी है उसमें मोस्ट ऑफ द इंडिविजुअल्स और we can say that most of the liberals are suspicious of the political authority. वो पॉलिटिकल अथॉरिटी के टुवर्ड्स सस्पिशियस होते हैं, उनका ये मानना होता है कि पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है वो क्या करती है, इंडिविजुअल लिबर्टी को कर्टेल करती है, ठीक है, कम करते चले जाती है। इंडिविजुअल लिबर्टी जो है वो रिड्यूस हो जाती है पॉलिटिकल अथॉरिटी के आने से। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है तो सबको एक ही डंडे के नीचे नापने की कोशिश करती है और सब एक डंडे के नीचे नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल्स जो होंगे तो सबका जो Freedom को लेके, सबका जो आ, कह सकते हैं लिबर्टी को लेके जो आइडिया होता है वो अलग अलग होता है, वो वेरी करता है, ठीक। अभी आपके मन में अगर ये डाउट आ रहा है कि लिबर्टी और Freedom में क्या डिफरेंस है, तो देखो समझ लो, लिबर्टी को क्योंकि liberalism से आइडिया जो इमर्ज होकर आया वो लिबर्टी निकल के आया है, ठीक है। liberalism से जो आइडिया निकल के आया वो लिबर्टी निकल के आया है, और लिबर्टी जो है वो Freedom के साथ में क्या है, जुड़ा हुआ है। तो आप सिनोनिम्स की तरह भी यूज कर सकते हो, ठीक है, कोई ज्यादा ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं है सच। क्लियर है? तो ये मैंने आपको बताया, समझाया कि individual liberty is given value over equality and in this process when you go by this idea you are suspicious of political authority. Clear हुआ? चलो आगे देखो क्या है। तो लिबरल्स जो होते हैं ना, अब liberalism को या फिर लिबरल्स को आप रिलेट करो कैपिटलिज्म के साथ में, ठीक। अब देखो एक और आइडियोलॉजी आ गई कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म क्या होती है सोसाइटी, तो कैपिटलिज्म सोसाइटी को अगर आप देखोगे तो आप इसको सोशलिज्म से कंट्रास्ट करते हो। कैपिटलिज्म में क्या है, कैपिटलिज्म में आपको छोड़ दिया गया है, ठीक है, इंडिविजुअल लिबर्टी जो है वो आपकी आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप जितनी मेहनत करोगे आप उतना कमाओगे। सोशलिज्म क्या बोलती थी कि नहीं, मेहनत कोई कितनी भी करे लेकिन स्टेट कंट्रोल्ड वे में सारी चीजों को इक्वली बांटा जाएगा, ठीक है। तो आप liberalism को अगर कैपिटलिज्म से जोड़ के देखोगे तो liberalism आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि मा-, मार्केट का रोल कैसा होना चाहिए, क्या मार्केट में एकदम फ्री हैंड दे, दे दिया जाना चाहिए या फिर मार्केट को कंट्रोल किया जाना चाहिए, ठीक है, और उसमें स्टेट का रो-, क्या रोल होना चाहिए। तो अब आप ये तीन चीजों को समझना और तीनों चीजों को मैं आपको अच्छे से बताने की कोशिश करता हूं। देखो, liberalism को समझना, लिबरल्स को समझना, कैपिटलिज्म को, और यहाँ पे मार्केट का क्या रोल होता है, स्टेट का क्या रोल होता है अकॉर्डिंग टू liberalism, इन सारी तीनों चीजों को कनेक्ट करके देखना, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अब आइडियोलॉजी इमर्ज हो रही थी। अब जब कोई भी आइडियोलॉजी इमर्ज होती है तो उस आइडियोलॉजी के इमरजेंस में आपको क्या समझ में आएगा कि वो आई कहां से। चलो तो पहले आपको इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझाता हूं थोड़ा सा, ठीक है, कि पहले क्या होता था, यूरोप में एक डार्क एज वाला टाइम पीरियड रहा है, ठीक है। तो जो डार्क एज वाला टाइम पीरियड रहा तो उसमें क्या रहता था कि चर्च जो रहता था वो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली हर चीज को कंट्रोल करता था। जैसे जो पोप थे तो पोप क्या करते थे, आपके फैमिली मैटर्स जो है उसमें भी आप उनका कंट्रोल रहेगा, आपकी पूरी लाइफ जो है वो रिलीजियस लॉज के हिसाब से गवर्न की जाएगी। अब क्या होता था तो उसमें इंडिविजुअल्स को है ना एक तरफ क्या कर दिया जाता, कोने में बिठा दिया जाता था इंडिविजुअल्स को। जैसे फॉर एग्जांपल स्लेव्स, तो स्लेव्स को कोई पूछता ही नहीं था, ठीक है, स्लेव्स तो गिनती में नहीं थे बेचारे। विमेन की बात आती तो विमेन को क्या माना जाता, विमेन को एक तरह से ऐसा माना जाता था कि वो, वो क्या है, वो तो पाप धोने का एक जरिया है। कैसे मैं समझाता हूं, देखो, तो पहले एक लॉ हुआ करता था, जब जो डार्क एज यूरोप की बात कर रहे हैं हम, कि वहां पे अगर किसी परिवार ने कोई पाप कर दिया है तो वो पाप से ऊपर कैसे उठेगा वो, तो वो पाप से ऊपर उठने के लिए या तो वो पैसे दे, ठीक है, पैसे दे दो आपको पाप की मुक्ति हो गई आपकी। तो बड़ा अच्छा सिस्टम था, आपने एक आ, कुछ पाप करा है तो पाप से कैसे पीछा छुटवाया जाए, ऐसे एक मेंटल वो आ जाता ना कि हमने गलत काम कर दिया, सिन कर दिया, we have committed a sin, तो how would you get away with that, तो उसके लिए आप पैसे दे दो, आपका पाप धुल जाएगा। वो नहीं हो पा रहा तो आप क्या कर दो, अपनी फैमिली में जो डॉटर है, जो विमेन है, जो फीमेल है, उन्हें आप चर्च को डोनेट कर दो। तो इस तरह से फीमेल को क्या कंसीडर किया जा रहा है, उसकी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी कुछ नहीं थी, उसको क्या कंसीडर किया जा रहा था कि ये पाप धोने का एक क्या है, एक मोहरा है, ठीक है। तो इस सेंस में इंडिविजुअल्स की स्थिति बहुत बुरी थी। कब? वो डार्क एज में। फिर क्या होता है, थिंकर्स आते हैं, ठीक है, वही थिंकर्स जिनके लिए हम ये बुक पढ़ रहे हैं। तो जैसे हॉब्स, लॉक, रूसो, अलग अलग थिंकर्स के बारे में आप हायर एजुकेशन में और पढ़ोगे। तो ये जो थिंकर्स आते हैं, थिंकर्स अपने अपने आइडियाज देते हैं। जब थिंकर्स अपने आइडियाज देते हैं तो वो अपने आइडियाज के थ्रू क्या बताते हैं कि इंडिविजुअल्स के राइट्स, उनकी Freedom, उस चीज को बहुत ज्यादा क्या किया जाना चाहिए, फोकस किया जाना चाहिए उस चीज पे, ठीक है। सब कुछ स्टेट कंट्रोल्ड नहीं होना चाहिए। जैसे उस समय पे थियोक्रेटिक स्टेट होते थे। थियोक्रेटिक स्टेट क्या होते हैं कि एक जो राज्य होगा, ठीक है, वो राज्य में जो उसके रिलीजियस अथॉरिटी होंगी, वही रिलीजियस अथॉरिटी क्या करेगी, पूरा पॉलिटिकल सिस्टम भी संभाल लेगी, सबके राइट्स को भी देख लेगी, वो चर्च को भी संभाल लेगी, सारी चीजें चर्च के हिसाब से चलेगी, ठीक है। तो ये सिस्टम जब चल रहा था तो वहां पे थिंकर्स ने लोगों को बोला कि नहीं, रिलीजन को एक तरफ सेपरेट करो, मार्केट को एक तरफ सेपरेट करो, ठीक है, आपकी इंडिविजुअल लिबर्टी को एक तरफ सेपरेट करो, ठीक है, इक्वालिटी के उसमें बंधने की कोई जरूरत नहीं, एक डंडे के नीचे आने की जरूरत नहीं, सबकी अपनी अपनी इंडिविजुअल मतलब अब सबके अपने अपने इंडिविजुअल एक्सप्रेशन होते हैं regarding their freedom, regarding their कह सकते हैं राइट्स, ठीक है। तो तब क्या होता है, तब ऐसी आइडियोलॉजी liberalism की आइडियोलॉजी इमर्ज होती है। आया समझ में आता? तब liberalism की आइडियोलॉजी इमर्ज होती है। तो अब वो लिबरल्स जो आते हैं ना, तो लिबरल्स फिर हर पर्सपेक्टिव से सोचते हैं कि क्या ये चीजें सही रहेगी कि नहीं। तो वो मार्केट की बात करते हैं। पहले क्या होता था, पहले सारी चीजें स्टेट जो है तो state and church were controlling everything, market को भी वो कंट्रोल करते थे, ठीक है। तो अब क्या होता है, लिबरल्स का एक अलग आइडिया निकल के आया कि मार्केट में क्या होना चाहिए, मार्केट में फ्री हैंड दे देना चाहिए सबको, फ्री हैंड दे देना चाहिए। मतलब तो जो क्लासिकल liberalism थी, मतलब जो जब ये आइडियोलॉजी इमर्ज ही हुई थी तो उस समय दे फेवर्ड फ्री मार्केट। उन्होंने बोल दिया भैया जिसमें जितनी पोटेंशियल है वो उतनी मेहनत करे, जिसमें जितने कैपेबिलिटी है वो उतनी कैपेबिलिटी से काम करे, ठीक है, और वो क्या करे, वो पैसा कमाए। मार्केट फ्री है सभी के लिए, मार्केट में जो मेहनत करेगा वो पैसा कमाएगा। तो अब आप जैसे देखोगे इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह जब हुआ तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने इंडस्ट्रीज लगाई, ठीक है, खूब काम किया, लेबर से खूब काम करवाया, और तब क्या हुआ, तब बहुत ज्यादा प्रोडक्शन होना स्टार्ट चालू हो गया, तो कुछ लोग बहुत अमीर हो गए लेकिन कुछ गरीब रह गए, ठीक है। तो अब क्या होता है, एंटीक्लाइन सिंक्लाइन चलता रहता है, या फिर आप कह सकते हो कि एक आइडियोलॉजी दो आइडियोलॉजी आपस में मिलती है, तीसरी आइडियोलॉजी निकलती है, सारा सब कुछ चलता रहता है। तो अब क्या होता है कि जब फ्री मार्केट को फेवर किया गया क्लासिकल liberalism में, तो ग्रोथ हुई अनप्रेसिडेंटेड, ठीक है। लोगों ने अपनी इंडिविजुअल राइट्स का, अपनी इंडिविजुअल कैपेबिलिटीज का इस्तेमाल करते हुए खूब ग्रोथ पाई, ठीक है। मिनिमल रोल ऑफ स्टेट्स, और उन्होंने स्टेट को क्या बोल दिया कि स्टेट हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस में इंटरफेयर नहीं करेगा, हमें पैसा कमाना है, हम हमारे हिसाब से कमाएँ, हम लेबर से 10 घंटे काम करवाएँ, 20 घंटे करवाएँ, 40 घंटे करवाएँ, ठीक है, भले ही हम उससे 24 घंटे पूरे फैक्ट्री में काम करवाते रहे, स्टेट को कोई इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। तो आ, उनका आइडिया जो था लिबरल्स का, मैं क्लासिकल liberalism की बात कर रहा हूं, जब liberalism आइडियोलॉजी शुरुआत में इमर्ज हुई थी, ठीक है, तो वो क्या कहते हैं, मिनिमल रोल ऑफ स्टेट्स। उन्होंने बोल दिया कि स्टेट को इंटरफेयर नहीं करना है, स्टेट सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, अगर वो भी करना है तो करे, ठीक है, कि आप ये देखो कि कहीं चोरी चमारी नहीं हो रही है, बाकी हम तो क्या करेंगे, हम हमारे हिसाब से मार्केट को ऑपरेट करवा लेंगे। लेकिन इससे दिक्कतें निकल के आने लगी। जैसे क्या हो गया, मैंने आपको बताया कि वर्कर्स के चालीस चालीस घंटे काम करवाया जा रहा होगा मान लो, ठीक है, तो उस बीच में क्या होगा कि अब आप कार्ल मार्क्स जैसे थिंकर्स आए होंगे जिन्होंने बोला होगा कि वर्कर खून पसीना बहा रहा है लेकिन प्रॉफिट तो कौन कमा के ले जा रहा है, फैक्ट्री ओनर, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, फिर आप सोशलिज्म जैसे कम्युनिज्म और कम्युनिज्म के बाद में सोशलिज्म, तो ये आइडियोलॉजीज इमर्ज हुई होगी, ठीक है। तो ऐसे आइडियोलॉजीज ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ द ब्लू गिर जाती है, ठीक है, एक आइडियोलॉजी के जो ड्रॉबैक्स रहते हैं उससे दूसरी आइडियोलॉजी इमर्ज होती है, वो सारी चीजें चलती रहती है, ठीक। तो अब क्या होता है, धीरे आते आते liberalism जो है तो liberalism थोड़ी सॉफ्ट होते चले गई, और उसका जो आइडिया था किस चीज को लेकर, फ्री मार्केट को लेकर, मिनिमल रोल ऑफ स्टेट को लेकर, वो हल्का सा चेंज हुआ। इंडिविजुअल्स को नहीं छोड़ा उन्होंने, इंडिविजुअल सेंट्रिक रही वो आइडियोलॉजी, ठीक है। तो मॉडर्न liberalism जो है, तो जो क्या होता है, हम कह सकते हैं कि मॉडर्न liberalism जैसे ट्वेंटी सेंचुरी की अगर बात की जाए, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी ट्वेंटी सेंचुरी की बात की जाए, तो उसमें मॉडर्न liberalism किस चीज पे फोकस करने लगा, तो it focuses on the reduction of both social and economic inequalities, ठीक। मैंने आपको Freedom की जब स्टार्टिंग में डेफिनेशन बताई थी तब एक बहुत प्यारी चीज बताई थी कि Freedom का मतलब ये नहीं होता कि आपको खुली छूट दे दी कि आप ड्रग्स लो खुद, ठीक है। Freedom का मतलब ये भी होता है कि स्टेट ये देखे कि आप अपने पोटेंशियल को कैसे डेवलप कर पा रहे हो, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। मॉडर्न liberalism जो है तो Freedom की उस मॉडर्न डेफिनेशन के साथ जुड़ा हुआ है। It focuses on the reduction of both social and economic inequalities. उन्होंने बोल दिया मार्केट फ्री रहेगा, ठीक है, जिसमें जितनी पोटेंशियल है वो क्या करो, ग्रो कर लो। तो इसके चलते क्या हो गया, कुछ तो फैक्ट्री ओनर्स बहुत अमीर हो गए, फैक्ट्री वर्कर्स तो गरीब रह गए, तो सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज बहुत आ गई है। तो अब यहां पे भी तो इंडिविजुअल का पता नहीं हो रहा है, इंडिविजुअल्स जो हैं, इंडिविजुअल्स के राइट्स का वायलेशन तो यहां भी हो रहा था, ठीक है। तो जब इन्होंने देखा कि क्लासिकल liberalism में ये ड्रॉबैक रहा कि इंडिविजुअल्स का पतन हुआ है, तो फिर मॉडर्न liberalism में क्या बोला गया कि इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी रहना चाहिए। तो वो इंडिविजुअल्स का वेलफेयर कब हो पाएगा, जब आप सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को रिड्यूस करोगे। Acknowledges a role of welfare state. उन्होंने यहां पे क्या बोल दिया कि स्टेट का काम सिर्फ इतना होना चाहिए कि वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, अगर वो करना है तो करें, नहीं तो स्टेट ना भी हो तो हम तो काम चला लेंगे, ठीक है। इस तरह की बात करते थे कौन, क्लासिकल लिबरल थिंकर्स जो हुआ करते थे, या फिर क्लासिकल लिबरल liberalism जो थी वो आइडियोलॉजी ऐसी बात करती थी। लेकिन उन्हें बाद में समझ में आया कि ये सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को अगर खत्म करना है आपको, तो आपको इंडिविजुअल्स को तो पूरे पूरे राइट्स देना होगा और स्टेट को भी एक वेलफेयर स्टेट की तरह काम करना होगा कि स्टेट जो है वो सिचुएशन कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि वो सर्कमस्टांसेस, वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट डेवलप करे, ठीक है, वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट डेवलप करे। तो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट का मैं आपको एक आगे भी एग्जांपल आप पढ़ोगे, जैसे एक पौधा है तो उस पौधे को लगा देना, मतलब वो जैसे वो पौधा जो है उस पौधे को बड़ा होने का, उस पौधे की अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी रखने का पूरा पूरा अधिकार है, वो Freedom, वो liberalism आइडियोलॉजी बोलती है, ठीक है। लेकिन अब जैसे आप देखोगे तो उस पौधे को ग्रो करने में आपको बहुत सारी दूसरी चीजों की भी जरूरत होगी, पानी की, खाद की, सॉइल की, सनलाइट की। तो एक वो वेलफेयर स्टेट जब होगा तभी वो पौधा ग्रो कर पाएगा। तो ऑब्जेक्टिव वही है कि इंडिविजुअल्स को हम क्या कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स के पोटेंशियल को डेवलप करवाने का रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है, या फिर इंडिविजुअल्स के पूरे के पूरे कह सकते हैं ओवरऑल डेवलपमेंट पे फोकस कर रहे हैं। लेकिन उसमें आपको स्टेट जो है तो स्टेट को एक्टिवली, प्रोएक्टिवली एक वेलफेयर स्टेट का काम करना होगा, ठीक है। तो ये आइडियोलॉजी है liberalism. अब जरा समझो कहानी को अच्छे से कि मैंने आपको क्या बताया। liberalism आइडियोलॉजी जो है तो liberalism आइडियोलॉजी इंडिविजुअल सेंट्रिक है, इंडिविजुअल सेंट्रिक है जहां पे इंडिविजुअल इंडिविजुअल्स को क्या मतलब इंडिविजुअल्स जो है तो उन्हें टॉलरेट किया जाएगा, ठीक है। It is centred around individuals and their and toleration of their beliefs and opinions, ठीक है। उनके बिलीफ, उनके ओपिनियन जो होंगे उन्हें टॉलरेट करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं Freedom के साथ जुड़ा हुआ है कि मतलब इंडिविजुअल को Freedom दी गई फ्री हैंड में। अब वो फ्री हैंड में अगर आप Freedom की बात करोगे तो वो Freedom जो है वो वो Freedom क्लासिकल टाइम पीरियड में और कुछ थी, मतलब क्लासिकल liberalism जब एनलाइटमेंट इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था कहाँ पे, यूरोप में, उस समय पे डेफिनेशन कुछ और थी, या फिर कह सकते हैं उस समय पे liberalism के आइडियाज कुछ और थे। और आज जो liberalism है, ठीक है, आज आज कहना सही नहीं रहेगा क्योंकि अभी आप हायर एजुकेशन में जब जाओगे तो और भी चीजें पढ़ोगे कि नियो Liberalism क्या है। नियो liberalism जो है तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच का एक और ट्रेंड निकल के आया। अभी उस डिबेट में नहीं घुसते। तो जैसे मॉडर्न liberalism जो है तो मॉडर्न liberalism ने क्या बोला कि हाँ इंडिविजुअल्स पे फोकस किया जाए और उसमें स्टेट को भी प्रोएक्टिवली फोकस किया जाना चाहिए। तो मॉडर्न liberalism थोड़ी सी और लिबरल आइडियोलॉजी हो गई, ठीक है, अपने नेचर में। क्लियर है? So this was all about liberalism जो मैंने आपको बताया, समझाया। आशा करता हूँ चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section, ठीक है। बीच में रैंडम टॉपिक था, आइडियोलॉजी को समझना था, liberalism आइडियोलॉजी आपने अच्छे से समझ ली, तो आगे आप नेगेटिव लिबर्टी पॉजिटिव लिबर्टी जब पढ़ोगे ना तो मैं वहां पे कनेक्ट करवाऊंगा, उस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। पूरा ऑब्जेक्टिव यही था कि आप वो वहां पे नेगेटिव लिबर्टी पॉजिटिव लिबर्टी जब टॉपिक पढ़ोगे तो जोड़ पाओगे इस चीज को। नेक्स्ट वीडियो में हम हार्म प्रिंसिपल पढ़ेंगे जेएस मिल का, मजेदार है, उसे समझाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.